आज मुझे एडी गिराफतार करने आई है दिन बर हमसे पूश्टाज करने के बाद समय बिताने के बाद सुनियों धंक से मुझे गिराफतार करने का उन लोगों ने फैसला सुनाया और किस विसे पर ऐसे विसे पर जो चीज़ें मुझसे जुड़ी ही नहीं है कि मुझे पर साड़े आक एकड़े जमीन का मालिक हुने का इनका दावा है और भुयारी जमीन किया जो जमीन कभी बिक्ती ही नहीं है और कहीं सबूत नहीं मिला दिल्ली में भी इन लोगों ने च्छावे मार कर हमारी जो च्छवी खराब करने की कोशिस की और आज अंतोगत्वा ये सुनेजित तरीके से दिन भर ये योजना बत तरीके से आए समय काटे और उनको पता है कि साम के बाद कोट के चरी बंद हो जा नेने में सुनाया मैं कोट के नेने पर बिल्कुल सर्मानने के साथ उसका समान करता हूं अभी मैं कोट में जा रहा हूं लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मुझे इतना वक्त मिलेगा क्योंकि आपको पता है कि विवस्थाएं देश के अंदर किस तरीके से चड़ती है आज लोगप्रिय सरकार एक आधिवासी अपने थाकत के बल पर जीतकर सरकार बनाकर राकी जनता का सेवा कर रहा हूं आज लगता है यह वक्त अब मेरे लिए खतम हो रहा है अब यह नहीं लड़ाई हमें लड़नी पड़ेंगी ऐसे सामनती विचारों के साथ और ऐसे तंत्रों के साथ जो निर्दोस लोगों को गरीव निरीव आधिवासी दलीद पिचड़ों के उपर जो अत्यचार करते हैं उनको मजबूत भी करेंगे और उनके लिए संगर्स भी करेंगे आज मुझे संभाता ये लोग अपने कब्जे में ले लेंगे मुझे उसका चिंता नहीं है सीवू सुरें का मैं बेटा हूँ संगर्स हमारे खून में है और संगर्स करेंगे लड़ेंगे जीतेंगे और जिस मनसुबे के साथ आज मुझे अरेस्ट करने का इन लोग ने ने लिया है और आपको हम बता दें बड़ा अश्यर की बात है अभी मैंने जमीन को लेकर उन्होंने मुझे आरोप लगाए और दूर दूर तक मेरा कोई भी नाम कहीं से नहीं बलकि जो लोग जाली कागच बनाकर और जिनके फरजी सिकायत के अधार पर मुझे आज गिरफ्तार करने का एक स्रयंत्र रजकर ये काम्याब हो रहे हैं और मुझे पूरा विश्वास है आज ने कर सत्य की विजय होगी साथियो समय में बहुत कम है बहुत कम समय में ये मैं वीडियो बना रहा हूँ एक जो अभी हाल में राजनितिक सड़यंत का सिकार ग्यार हुआ है अब ये दूसरे राजनितिक सड़यंत का सिकार जार्खन को बनाना चाहते हैं लेकिन आप अस्वस्त रहे हेमन सुरें जार् नोजवानों के दिल में हर एक बुजुर्गों के दिल में हर एक बच्चों के दिल में रहेगा और जिस तरीके से बुड़े बुजुर्ग के सेवा करते हुए नोजवानों को रोजयार लेते हुए अपने महिला सस्थिकरण को लेकर हमने काम किया रोजयार सिर्जन को लेकर क कि कभी हार नहीं होती यह मुझे जरूर थोड़ा बिचली तभी करने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन यह बहुत जाला दिन तक चलेगा नहीं लेकिन जब हम अगली लडाई के लिए तैयार होके आएंगे तो इस मद्बूती के साथ आएंगे कि दुबारा इस तरीक के सड़न कर करने वाले आगे से इस तरीकी के कदम उठाने से भी हजारों बार इनको सोचना पड़े धन्यवाद साथियों जोहार और कल सुबह अगबार के माध्यम से टीवी चैनलों के माध्यम से संभावता आप सब लोगं को इस बात की खवर होगी कि आज थे मंसरें गिरफतार हो ग आएंगे और मैं जानता हूं जारकन की दंता काफी समय दंसी है और करमत है और हम अपनी इमानदारी के साथ अपनी लडाई को जारी रखेगे और मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी इस लडाई में आपका भी पूरा सहयो मुझे पराप्त होगा धन्यवाद जोहार